ओम शांति। 25 अगस्त। आज दादी जी के अव्यक्त होने का दिवस है। दादी जी सृष्टि की एक महान आत्मा थी, जिन्हें भगवान बहुत प्यार करते थे, सम्मान देते थे। ऐसी अश्रतन दादी को हम सच्चे मन से श्रद्धा सुमन सम्मान सहित अर्पित करते हैं। आज बाबा धारणाओं की बहुत सुंदर सुंदर बातें कर रहे हैं, नशा भी चढ़ा रहे हैं। सबसे नशे की बात है, देखो बच्चे, मैं कितने प्यार से तुम्हारी सेवा में उपस्थित होता हूँ, तुम्हें आप समान बनाता हूँ, मैं तुम्हारे दुख दूर करने आया हूँ, तुम्हें भी मेरे जैसा बहुत मीठा बनना है। मैं यहाँ बैठकर भी सारी दुनिया को देखता हूँ, मेरी नज़र सारे संसार पे रहती है, क्योंकि मुझे सभी आत्माओं को निहाल करना है। तुम्हें भी सबके ऊपर रहम करना है। तुम इस धरती के चेतन सितारे हो, पैगंबर हो। उन तारों को भी बहुत बलवान मानते हैं लोग, ग्रहों को। तुम उनसे भी महान बलवान हो, क्योंकि तुम तो सारे संसार को रोशनी देने वाले हो, सबकी सदगति करने वाले हो। बाबा नशा चढ़ा रहे हैं हमें। तुम जितना योग बल में रहते हो उतना तुम्हारा प्रकाश बढ़ता जाता है, तुम्हारा बल बढ़ता जाता है और तुम संसार को रोशन करते जाते हो। तुम्हें बहुत खुशी में रहना है। ज्ञान के सागर से तुम्हें अनमोल ज्ञान रतन मिल रहे हैं, ज्ञान की कस्तूरी मिल रही है जो तुम्हारे जीवन को सुगंधित कर रही है। इस कस्तूरी को बांटते चलो। बहुत अच्छे शब्द हैं बच्चे। जितना चाहो ज्ञान रत्नों से अपनी झोली भरते चलो। ये ज्ञान रतन अनमोल खजाना है, इससे तुम्हें स्वर्ग की बादशाही मिलने वाली है। कितने सुंदर शब्द हैं। अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो और राजाई लो। और क्या सुंदर शब्द बोले। भगवान आया है हमें राजाई देने के लिए, कह रहे हैं, प्रेरित कर रहे हैं, तुम भी पैगंबर हो, तुम्हें भी सबको ज्ञान देकर सुखी बनाना है।
जो बहुत सेवा करते हैं, प्यार से सेवा करते हैं, सबको सुख देते हैं, वो सबको बहुत प्यारे लगते हैं। तुम्हें कभी भी सेवा का अहंकार नहीं होना चाहिए, कभी क्रोध में भी नहीं आना चाहिए। ये सभी अशांत करने वाली चीजें हैं। तुम्हें तो सृष्टि पर शांति की स्थापना करनी है। अपने घरों में भी पूरा शांति में रहो। जो जितना शांति में रहते हैं उनसे शांति के वाइब्रेशंस फैलते हैं। जो जितना योग में रहते हैं वो ही इस स्थापना के कार्य में उतने ही ज़्यादा मददगार हैं। याद में रहना ही मदद करना है। ये बड़े सूक्ष्म राज भरे बाबा के महावाक्य हैं। ज्ञान दे रहे हैं बाबा और कह रहे हैं तुम्हें बहुत शांत में रहना, अंतर्मुखी रहना है। अंतर्मुखता का अर्थ है अंदर में जो आत्मा है उसकी कॉन्शियसनेस में रहकर शांत रहो, सोल कॉन्शियस रहो। जो व्यक्ति शांत रहता है, सब समझते हैं इसका अपने ऊपर बहुत अटेंशन है, ये जरूर अंदर में अच्छा पुरुषार्थ कर रहे हैं। तो केवल शांति नहीं, अंदर में ज्ञान का चिंतन, योग का अभ्यास ये चलता रहे तो तुम्हें बहुत खुश रहना है। फालतू बोलने वाले किसी को भी प्रिय नहीं लगते, जो शांत रहते हैं वो प्रिय लगते हैं। तुम्हारा घर ही शांति धाम है। कितनी सुंदर चीज है, भगवान तुम्हें पढ़ा रहे हैं। शांति धाम का, सुख धाम का संपूर्ण ज्ञान दे रहे हैं। तुम्हें इस ज्ञान का चिंतन करना चाहिए एकांत में। स्टूडेंट भी ज्ञान का वर्णन करते हैं अपनी लौकिक पढ़ाई का, उसका चिंतन करते हैं, एक दो को सिखाते हैं। तुम्हें भी इस ईश्वरीय ज्ञान का बहुत चिंतन करना चाहिए और साइलेंस में रहना चाहिए। तुम टाकी से मूवी में जाते हो, मूवी से साइलेंस में चले जाते हो, फिर साइलेंस से यानी परम धाम में जाकर तुम सुखधाम में आ जाते हो। ये तुम्हारा चक्र है। तो अब तुम्हें संपूर्ण रूप से शांत रहकर अपने अपने घर को शांति से भरपूर करना है। घरों में भी छोटी भी बात पर तनिक भी क्रोध ना आए, नहीं तो घर में अशांति हो जाएगी। तो आज बाबा बार बार हमें ज्ञान चिंतन के लिए प्रेरित कर रहे हैं। ज्ञान बहुत बड़ी चीज तुम्हें मिल गया है, बहुत बड़ा खजाना मिल गया है, और योग बल दोनों का महत्व ध्यान दिला रहे हैं। ज्ञान का जितना अच्छा चिंतन करेंगे उतना योग बल बढ़ता जाएगा। बाह्य मुक्ता की बजाय अंतर्मुखी रहेंगे तो योग का चार्ट स्वतः ही बढ़ता जाएगा। जैसे बाबा प्यार का सागर है, बाबा कह रहे हैं तुम्हें भी मैं अपने जैसा प्यारा बना देता हूँ, तुम मनुष्य देवता बन रहे हो। देखो ये देवता कितने प्यारे लगते हैं। तुम सभी को यही पैगाम दो कि ज्ञान लेकर तुम भी मनुष्य देवता बनो, तो तुम भी बहुत स्वीट, बहुत प्यारे बन जाओगे। आज बाबा बार बार हमें श्रेष्ठ धारणाओं पर ध्यान खिंचवा रहे हैं। हम चेक करें हमारे अंदर ज्ञान का स्मरण और चिंतन कितना चलता है। अच्छा चिंतन रहता है या व्यर्थ चिंतन चलता है। सत्य ज्ञान मिलने की बहुत खुशी हमें रहती है। हमारे ज्ञान रतन बढ़ते जा रहे हैं, हम चेतन सितारे हैं, हमारी लाइट बढ़ती जा रही है, इतनी बढ़ रही है कि हम संसार को रोशन कर सकें। योग बल से हमें स्वीट बनना है, अपने को चेक करना। आज हमारे अंदर रॉयल मैनर्स हैं, देवता रॉयल होते हैं, बड़े आदमी कम बोलते हैं। तुम देवता बन रहे हो तो तुम्हें ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए। हम चेक कर लें, हम धीरे बोलते हैं, व्यर्थ तो नहीं बोलते हैं, बहुत मीठे प्यारे बने हैं, अहंकार और क्रोध छोड़ते जा रहे हैं। ऐसे हम रॉयल बनेंगे तो बाबा के बहुत समीप पहुंच जाएंगे और बाबा की आशीर्वाद हमें मिलती रहेगी। बाबा कह रहे हैं बाप तो तुम्हें आशीर्वाद देते हैं, बच्चे सदा सुखी भव, आयुष्मान भव, लेकिन पुरुषार्थ तुम्हें स्वयं को ही करना है। वरदान है निराकार और साकार बाप दोनों के साथ रहने वाले, सदा विजय प्राप्त करने वाले सफलता मूर्त भव। जैसे शरीर साकार, आत्मा निराकार, दोनों साथ हैं तब हम कार्य करते हैं। ऐसे ही निराकार बाप और साकार ब्रह्मा बाप को हमें साथ रखना है तो वो सम्मुख होंगे, उनसे हर संकल्प हर कार्य को वेरीफाई करा कर फिर करेंगे तो सदा विजयी बन जाएंगे और सफलता मूर्त बन जाएंगे। तो दोनों मेरे साथ हैं, ये अनुभव करते चलना है। स्लोगन है रूहानी स्नेह किसी भी बड़ी संपत्ति से भी अधिक मूल्यवान है, इसलिए मास्टर स्नेह के सागर बनो। आज का हमारा अभ्यास रहेगा बाबा से जो हमें वर्षा मिलता है उसको हम सामने रखेंगे, देव स्वरूप। मुझे ये देह छोड़कर ये बनना है, जैसे आत्मा इस देह से निकलकर उसमें चली गई, वहाँ मैं बहुत रॉयल हूँ, शांत हूँ, स्वीट हूँ, प्यार से भरपूर हूँ। अब मुझे ऐसा ही रहना है। तो अपने भविष्य के नशे में आज सारा दिन रहेंगे और ज्ञान का चिंतन करते रहेंगे। ओम शांति।